बम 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 गूज रही कती धाड़ा रुका हो रहा तेरी कावड ले मड़ आला हरियाने का छोरा परिवार को परिवार को यह दुख सहन करने की सक्टी परदान करें बिशनोई जी का कतल किया है उसके लिए मैं सरकार से अन्रोध करता हूं प्रात्ना करता हूं कि इन के खिलाप सरकार सक्ट से सक्ट कारवाई करें प्रसासन में बढ़िया बात नहीं है यह कोई मुला ठीक नहीं कर रहे ना प्रसासना प्रसासन को थोड़ी सक्टाई करने चाहिए इस कि इतने बहुत बड़ा अवदा होता है डियासपी का तो अगर वही सेफ नहीं है आप सही कहा रहे हो बिलकुल तो हम जैसे मैं जा रहा हूं बाइक पर यहां पर मैं सेफ कैसे हो सकूंगा मैं देखता हूं हर चोंक पर सरकार ने फुल्स वालों ने नाके लगाये होते हैं देकिन वह कभी किसी गाड़ी की चेकिंग नहीं करते यह भी बात गलत है आशा करता हूं बगवान जियासपी साब की आत्मा को शांती दे और उनके जिनोंने दोशी उन्होंने ये काम किया चल रही है इसके बारे में देखना चीए अच्छी बात नहीं है आम पब्लीक पुल्स वाड़ी ऐसे मरतरे दो आम पब्लीक क्या होगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब देख सकते लोगों में का प्या क्रोस एक हुसा है और कंचन टीवी के टीम जो मारे कंचन टीवी का चैनल नम उसके माइद नम से दिखा रहे हैं आपको कल जो हर्याने में डी एसपी सुरेंदर सिंग बिसनोई की टंपर दुवारे कुचल कर हत्या कर दीगी थी नूर में खनन माफियों दुवारा कईन की एक बहुत बड़ा लोगों में कोफ है जनता नराज है और सरकार को चाहिए कि ऐसे लोगों खिलाब सक्षे सक्त सिकंजा और कारवाई आगे भविश्य में दुवारा ऐसे कोई माफिया डोन किसी पुलिश वाले के साथ क्याम जनता के साथ भी करने से पहले हजार बारी सोचे हमारे गर्या मंत्री निलीवीज ने भी साफ कहा दिया किन लोगों खिलाब सक्त करवाई की जाएगी और कंचंटी वी चैनले को और सायर से नहीं अपडेट हरोज दिखाते रहेंगे कंचंटे मिनूज चैनले से मैं संजाल अडवाल कंचंटे मिनूज चैनले चंदीगड